गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम करेंगे यूनिट फाइव की worksheet five encircle the pair of like fraction like fraction का मतलब है कि आपको देखना है पॉइंट के बाद कितने नंबर्स हैं। अगर वो सेम है पॉइंट के बाद अगर सेम नंबर है मतलब अगर मान लो पॉइंट के बाद एक डिजिट है सॉरी एक डिजिट है तो एक डिजिट मतलब दो नंबर दे दिए। जैसे ये देखो, एक एक या फिर वन और पॉइंट के बाद वन डिजिट है, पॉइंट के बाद वन डिजिट है दैट इज़ लाइक फ्रैक्शन अगर पॉइंट के बाद ट्वेल्व एक साइड ट्वेल्व दे दे और एक साइड आपको फोर दे दे तो ये क्या है? यहाँ पे पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? टू डिजिट और पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? वन डिजिट क्या ये लाइक फ्रैक्शन है? तो नो तो आपको यहाँ पर इन क्वेश्चंस में क्या करना है? इन सर्कल करना है पेयर ऑफ़ लाइक फ्रैक्शन मतलब जो उनको सर्कल करना है। तो three point five point five point के बाद कितने नंबर है? वन। पॉइंट के बाद टू है टू है। यहाँ पे वन और यहाँ पे टू। वन और टू क्या इक्वल है? नो। तो ये इन सर्कल नहीं करना। देन बी पार्ट है, पॉइंट के बाद कितने नंबर है? टू। और यहाँ कितनी है? थ्री। तो टू और थ्री इक्वल नहीं है। देखो यहाँ पॉइंट के बाद एट है और पॉइंट के बाद थ्री है। मतलब पॉइंट के बाद वन डिजिट है और पॉइंट के बाद वन डिजिट है। तो वन वन सेम है तो देन इन सर्कल कर दिया। जैसे यहाँ देखो पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? One two three, one two three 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 same है तो इन सर्कल कर दिया। ठीक है, इसको ऐसे सर्कल कर देना। बुक में ही करना बेटा। ठीक है, nine point three point twenty one point के बाद कितने डिजिट हैं? टू। और यहाँ पे पॉइंट के बाद कितने हैं? थ्री। तो ये नहीं होगा। पॉइंट के बाद कितने हैं? थ्री डिजिट। पॉइंट के बाद थ्री डिजिट तो इन सर्कल कर दिया, सर्कल लगा दिया। यहाँ पे देखो पॉइंट के बाद कितने हैं? वन। और यहाँ कितने हैं? टू। तो ये नहीं है, इक्वल नहीं है तो कर दिया, सर्कल नहीं लगाया। फाइव है मतलब एक पॉइंट के बाद वन डिजिट है और यहाँ टू, वन और टू बराबर है, नो। देन यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है तो नहीं। अब नेक्स्ट में क्या है, आपको कन्वर्ट करना है into a group of like decimal. इनको लाइक डेसिमल में करना है, जैसे पॉइंट के बाद जितने, मतलब पहले तो इसमें फर्स्ट पार्ट में, मतलब इसमें क्या देखोगे, जो ग्रेटेस्ट है, सबसे बड़ा है, सबसे बड़े को देखोगे, सबसे बड़ा मतलब पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, वन टू थ्री, फिर टू जा रहा है, फिर टू जा रहा है, फिर वन, यानी कि सबसे ज़्यादा थ्री है। तो पॉइंट के बाद आपको कितने डिजिट लगाने हैं, थ्री डिजिट बनाने हैं, एक साइड जैसे बनाने हैं। तो कैसे करोगे इन क्वेश्चंस को, ये देखो, ये बेटा नोटबुक में कर लेना। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर वन एट है, पॉइंट के बाद कितने नंबर्स होने चाहिए आपके, सेम होने चाहिए। तो thirteen point one six two nine है, तो देखो हम यहाँ लिखेंगे one point eight zero zero, मतलब पॉइंट के बाद अब कितने डिजिट डिजिट हो गए, वन टू थ्री हो गए, वन टू थ्री, तो सेम हो गए। Same six two nine as it is, seventeen point twenty six, मतलब पॉइंट के बाद कितने डिजिट होने चाहिए, थ्री, तो यहाँ तो टू है, एक डिजिट हम अपनी तरफ से जीरो ऐड कर लिए। इसमें पॉइंट के बाद कितने डिजिट होने चाहिए, थ्री, तो ये देखो वन टू थ्री हो गया।
ठीक है? सेम एज सिमिलरली इसमें देखो पॉइंट के बाद वन है, पॉइंट के बाद टू है, पॉइंट के बाद टू है, तो यानी कि पॉइंट के बाद टू डिजिट होने चाहिए। तो पॉइंट के बाद four zero five point three zero, zero पीछे से अपनी तरफ से ऐड कर दिया। इसमें तो करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी टू है, आपने मैक्सिमम देखना है। तो इसमें क्या है, forty five point eight zero आ गया। सेम पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, थ्री वन वन टू, तो यानी कि थ्री करना है, तो थ्री करना है तो सेम उसको क्या करोगे, थ्री करने के लिए पॉइंट थ्री, यहाँ पे दो ज़ीरो अपनी मर्जी से ऐड कर दोगे, nine point one zero zero, then sixteen point six five zero, ठीक है, थ्री हो गए। देन इसमें देखो थ्री वाला ही आपको दिख रहा है ज़्यादा, तो पॉइंट के बाद थ्री ज़ीरो मतलब थ्री करने चाहिए, इसके बाद वन है, वन ज़ीरो अपनी तरफ से ऐड कर दिया, यहाँ पे भी वन ज़ीरो अपनी तरफ से ऐड कर दिया, वन ज़ीरो अपनी तरफ से ऐड कर दिया। सिमिलरली यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, वन वन टू थ्री, यानी कि थ्री थ्री वाला मेंशन करेंगे, तो थ्री वाला मेंशन करेंगे, इसके साथ एक ज़ीरो ऐड हो जाएगी, इसके साथ कोई भी चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ हमें क्या है, दो ज़ीरोज ऐड करने की, क्यों, क्योंकि हमें पॉइंट के बाद थ्री लाइक फ्रैक्शन बनाना है, एक जैसा बनाना है, ठीक है। तो point zero zero six. Next में क्या है, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, टू वन, यानी कि थ्री वाला, मतलब थ्री वाला लेना है। तो पॉइंट के बाद आपके कितने नंबर्स होने चाहिए, थ्री, तो ज़ीरो हो गया। Same sixty eight point zero nine five as it is लिखोगे, eight point zero nine, point के बाद कितने डिजिट होने चाहिए, थ्री, बट यहाँ टू है तो वन अपनी तरफ से ज़ीरो ऐड कर देंगे। Same seventy one point one zero zero, ठीक है, थ्री हो गए, ठीक है।